Face to Face programme ਦੇਖ ਰਹੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਜੇਕਰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਅਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਅਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੇ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਜਾਤੀ ਨੂੰ ਉੱਠ ਕੇ ਦੂਸਰੀ ਥਾਂ ਤੇ ਮੁੜ ਵਸੇਬੇ ਲਈ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਰਤ ਪਾਕ ਦੀ ਜਦੋਂ ਵੰਡ ਹੋਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਹਿੰਦੂ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਅਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਕਿ ਜੰਮੂ Kashmir ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੀਆਂ ਦੂਜੇ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਪੰਡਤਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ। ਇਸ ਚਰਚਾ ਲਈ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ Bharat Bhushan Tikku, ਜੋ ਕਿ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਹਨ Kashmiri Pandit ਮਾਈਗ੍ਰੇਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ। ਟਿੱਕੂ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ।
नमस्कार।
ਟਿੱਕੂ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ Kashmir ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਹਾਲਾਤ ਬਦਲੇ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਮਾਈਗ੍ਰੇਟ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। Kashmir ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੁੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਇੱਕ ਨਜ਼ਾਰਾ ਜਿਹੜਾ Kashmir ਹੈ, ਉੱਥੇ ਅੱਤਵਾਦ ਵਰਗਾ ਕਲੰਕ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ?
सर, इसमें ऐसा है, 1971 में इंडिया पाकिस्तान वार हो गई। इंडिया पाकिस्तान वार में मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान था। इंडिया ने सपोर्ट करके एक नया एक मुल्क पैदा किया जिसको हम बांग्लादेश कहते हैं।
ਜੀ।
बांग्लादेश बन गया, लेकिन जो पाकिस्तान के लोग हैं उन्होंने एक भाई को भाई से दूर कर दिया। उसमें उसमें हमारी इंदिरा जी उस समय प्रधानमंत्री थी देश की।
ਜੀ। ਜੀ।
वहाँ के लोगों को ये दिमाग में रह गया कि भाई देखो, इंडिया ने हमें भाई से भाई को जुदा कर दिया, अलग कर दिया।
ਜੀ।
अब हम इंडिया को भी, हिंदुस्तान को भी किसी न किसी तरीके से हम तंग करेंगे।
ਜੀ।
पहला पॉइंट उनका था हमारे आसाम साइड का।
ਜੀ।
वहाँ पर आठ दस साल उन्होंने तितर बितर कर दिया, वहाँ के लोगों को डिस्टर्ब कर दिया, नहीं कामयाब हुई।
ਜੀ।
फिर वो उन्होंने देखा कि हिंदुस्तान में एक छोटी सी एक कौम है जिसको हम सिख कौम करते हैं, कहते हैं, जो पंजाब में रहते हैं। उन्होंने उन नौजवानों को या किसी तरीके से वहाँ के लोगों को बहला फुसलाते पंजाब में एक तबाही का रोल मतलब दौर शुरू कर दिया, जो कि पंद्रह बीस साल चला।
ਜੀ। ਜੀ।
वहाँ पर खून की नदियाँ बही।
ਜੀ।
लेकिन thank Punjab के लोगों, वहाँ पर एक मैंने देखा खुद, मैं इस वक्त पंजाब में रहता हूँ, एक ब्लड रिलेशन है।
ਜੀ।
हिंदू की लड़की सरदार के घर में जाती है और सरदार के घर में एक हिंदू, उनको एहसास हुआ भाई यार ये तो कुछ नहीं है, ये तो सिर्फ पॉलिटिकली है, तो उन्होंने उसको वहाँ से उग्रवाद, आतंकवाद दूर हो गया।
ਜੀ। ਜੀ।
फिर पाकिस्तान को लगा कि हमने कामयाब नहीं हुए। फिर उन्हें एक हिंदुस्तान में एक छोटी सी एक जगह जम्मू Kashmir का एक हिस्सा जो कि पहाड़ी एरिया है, वहाँ पर एक मेजॉरिटी है मुसलमानों की।
ठीक।
वहाँ के लड़कों को, वहाँ के नौजवानों को बहला फुसा के ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया, मतलब धर्म के खिलाफ, मतलब अपने धर्म का प्रचार कर दिया कि भाई हमारे धर्म खतरे में, आप वो करो ये करो, this and that.
जी।
उसका नतीजा ये हुआ कि वहाँ पर उन्होंने निज़ाम मुस्तफ़ा चाहा, इस्लामी हुकूमत चाहिए, निज़ाम मुस्तफ़ा चाहिए।
जी।
हम वहाँ पर हिंदू थे तो हम हम तो नहीं चाहते थे क्योंकि हम अपने धर्म की पालन करना चाहते। वहाँ पर इतनी जब हमें सख्ती हो गई, वहाँ पर हमारी माता बहनों पर मतलब उनकी इज्जत पर हमला हो गया, हमारे हिंदुओं को मार दिया गया।
जी।
वो अखबारों में, रिकॉर्डों में है, गली गली कोचों कोचों में हमारे पोस्टर निकले, हमें हमारे लिए बाहर निकलना मुश्किल था।
जी। ਜੀ।
तो फिर हमें मतलब
ਟਿੱਕੂ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਘਰੋਂ ਬੇਘਰ ਹੋਣ ਲਈ ਉਦੋਂ ਮਜਬੂਰ ਹੋਏ, ਕਿ ਉਦੋਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ?
हम्म, नहीं दीजिए। उस वक्त जो the then the Prime Minister of India VP Singh थे, होम मिनिस्टर थे मुफ्ती मोहम्मद सईद, होम मिनिस्टर हमें कुछ भी कर सकते थे।
ਜੀ ਜੀ। ਜੀ।
वो हमारे लिए उस समय अगर हम छः डिस्ट्रिक्ट थे Kashmir में, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में कहीं भी रख के हमें सिक्योरिटी का मतलब वो इंतज़ाम कर दे, हम Kashmir से ना निकलते।
ਜੀ। ਕਿਹੜੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿੱਕੂ ਜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ Kashmiri Pandit ਹੈ ਉਦੋਂ ਇੱਥੇ ਤਬਦੀਲ ਹੋਏ?
नाइन्टी उन्नीस सौ नाइन्टी एटी नाइन नाइन्टी में, मार्च में।
ਜੀ। ਜੀ।
लेकिन वहाँ से हमारा निकलना ये भी एक अजीब चीज़ है।
ਜੀ।
हम कैसे निकले, किन हालात में निकले।
ਜੀ।
मैं ज़ाती तौर पंजाब के ट्रांसपोर्टरों को धन्यवाद देता हूँ, पंजाब के लोगों को धन्यवाद देता हूँ, दिल से धन्यवाद देता हूँ कि वो पंजाब के लोग ट्रांसपोर्टर अपने ट्रक लेके, खाली ट्रक यहाँ से लेके चले गए और वहाँ से हिंदुओं को भेड़ बकरियों की तरफ से वहाँ पर निकाल दिया गया।
ਜੀ। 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 ਜੀ।
एक एक ट्रक में बीस बीस तीस तीस फैमिलियाँ होती थी। हमें ये नहीं पता चलता किस ट्रक में हमारी माँ गई, किस में हमारी बहन गई, किस में बाप गया, कुछ हमारे पास ना सामान था, सिर्फ हम जान बचा लिए। अगर कोई भी Kashmiri Pandit, कोई भी कश्मीरी हिंदू या कोई भी कश्मीरी सरदार इस वक्त उस Kashmir से हिंदुस्तान में आके जिंदा है, मैं ज़्यादा क्रेडिट देता हूँ अपनी तरफ से पंजाब के ट्रांसपोर्टरों को, पंजाब के लोगों ने जिस जिन्होंने एक हिम्मत का मतलब मुजाहरा किया और हमें निकाल दिया गया।
ਜੀ। ਟਿੱਕੂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਭਾਰਤ ਪਾਕ ਦੀ ਵੰਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕ ਇੱਧਰੋਂ ਉੱਧਰੋਂ ਗਏ ਸੀ, ਉਹੀ ਹਾਲਾਤ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਦੇਖੇ ਆ ਹੁਣ 90 ਦੀ ਦਹਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ।
अच्छा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मगर सर एक चीज़ है, जब हम 1947 में इंडिया पाकिस्तान डिवाइड हुआ, उस वक्त हिंदुस्तान में न कोई कम्युनिकेशन थी, न कोई फोर्स था, ना आपका कोई प्रिंट मीडिया था, ना आपका मतलब दिस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था, या ना कोई फोर्स थी।
ਜੀ। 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 ਜੀ।
लेकिन हमें दुख इस बात का है आज के डेट में, जबकि हिंदुस्तान में जितने किस्म का सिक्योरिटी फोर्स इंटेलिजेंस वो मौजूद थी, प्रिंट मीडिया भी था, टेलीफोन भी था, मतलब हर एक चीज़ था।
ਜੀ।
हमें पता नहीं चला कि रातों रात क्या हुआ कि जो हमारा पड़ोसी है भाई वो कहाँ गया, वो बंदूक लेके खड़ा हुआ था।
ਟਿੱਕੂ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਜੰਮੂ Kashmir ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਰਾਜ ਸਰਕਾਰ ਨੇ।
ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਂਹ ਨਹੀਂ ਫੜੀ?
हमारी सरकार ने कुछ नहीं किया। हमारी सरकार जो वहाँ पर थी उनको चाहिए था कि हमें वहाँ पर रोके, क्लस्टर में ब-, ब-, कहीं सिक्योर, मतलब सिक्योर्ड जगह पर रखे ताकि हम Kashmir से ना जाए। आज हमारी पोजीशन ये होगी कि हम घर से बेघर हो गए।
जी।
एक दुख की बात है, मैं आपको कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान, हम हिंदुस्तान के शहरी हैं हम हिंदुस्तान के सिटीज़न हैं, हिंदुस्तान के आइन के मुताबिक हम उसका रेस्पेक्ट करते हैं, उसके मतलब मुताबिक काम करते हैं।
जी। जी।
वहाँ पर एक फंडामेंटल राइट्स लिखा है।
जी।
फंडामेंटल राइट्स में मैं ये आपको ये कहूँगा आपको कि एक चिड़िया को अपने घोंसले में रहने का अधिकार है लेकिन बदकिस्मती से एक Kashmiri Pandit को अपने घर में रहने का अधिकार नहीं है।
जी।
ये देख लीजिए कि हम कश्मीरी पंडितों से कितनी ज़्यादती हो गई।
जी।
आज के डेट में सरकार ने पहले जब हम वहाँ से Kashmir से निकल गए, थोड़ा सा उनको एक रिलीफ देते हैं, एक राशन फ्री देते हैं, टेंटू में रह गए। आज उन्होंने कुछ क्लस्टर बना दिए वहाँ पर, मतलब कुछ जगह बना दिए जहाँ के कश्मीरी माइग्रेंटों को उन्होंने एडजस्ट कर
ਟਿੱਕੂ ਜੀ, ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਹਾਲਾਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਣੇ ਕਿ ਉਦੋਂ ਕੇਵਲ Kashmiri Pandit ਹੀ ਆਏ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਆਈਆਂ?
बिल्कुल, कुछ, कुछ सिख कम्युनिटी भी हम-, हमारे साथ, सिख लोग भी हमारे साथ, मुस्लिम कम्युनिटी के कुछ लोग भी जो बेचारे अच्छे लोग थे, जो कि भारत माता की जय बोलना चाहते थे, जो कि हिंदुस्तान की नाम को रेस्पेक्ट करना चाहते थे, भारत माता की आइन को मानते थे, उन बेचारों को खतरा हुआ, वो भी हमारे साथ ही आ गए। आज वो भी हमारी तरफ से हिंदुस्तान के डिफरेंट शहरों में अपना, अपने बच्चों के साथ रहते हैं।
ਟਿੱਕੂ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਮਾਈਗ੍ਰੇਟ ਹੋਏ ਤਾਂ ਕੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਇਦਾਦ ਸੀ ਜਾਂ ਪੈਸਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਛੱਡਿਆ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਫਿਰ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤਬਾਦਲਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ, ਅਮ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਹੋਰਨਾਂ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਹੈ?
सर, हम जब वहाँ से Kashmir से बेघर हुए, हमारे पास जो भी प्रॉपर्टी थी, मूविंग और इमूवेबल प्रॉपर्टी, वो वहाँ पर रही।
ਜੀ।
सिर्फ हमारी ये कोशिश थी कि अपनी जान बचाओ, अपनी माताओं का, बहनों का इज्जत बचाओ किसी भी तरीके से। अगर हम निकले ज़्यादातर सिर्फ हमने एक ध्यान रखा कि हम अपनी माताओं बहनों का इज्जत, इज्जत का मतलब बचाएं, वहाँ से निकले, हमने प्रॉपर्टी तो वहीं छोड़ी।
जी।
आज 24 साल हुए, मुझे एक अफसोस की बात है, हमारे धर्म के मुताबिक भगवान रामचंद्र जी को अब मा-, महाराजा दशरथ और केकी ने 12 साल का वनवास दिया था, 12 साल का पूरा होने के बाद उनकी तपस्या पूरी हो गई।
जी।
आज Kashmiri Pandit 24 साल हो गए और हमारी तपस्या न कोई नाम लेता है न कोई कुछ क-, कुछ करता है। सेंटर की एक पॉलिसी है, वो पॉलिसी बोलता है, स्टेट वाले दूसरी बोलते हैं, कोई पॉलिसी Kashmiri Pandit के लिए लागू नहीं होती है।
ਟਿੱਕੂ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਜਾਇਦਾਦ ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਗਈ, ਇਮੂਵੇਬਲ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਜਿਹੜੀ, ਉਹ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਅਹ, ਜਿਹੜੇ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਗਿਆ?
कुछ प्रॉपर्टी उन्होंने हड़प ली, कब्जा हो गया, हड़प ली। अगर या भी किसी Kashmiri Pandit ने उसको डिस्पोज ऑफ किया, जो वहां पर सपोज एक कनाल जमीन का लाख रुपया वैल्यू होता है, वहां पर उसको 5,000 या 10,000 रुपये दिया गया।
जी। जी।
अब आप अंदाजा लगाइए कितना लॉस हमें हमारा हो गया।
जी।
मैं डिस्ट्रिक्ट बारामूला बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला हूँ, मतलब उस डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा सेब होता है, हमारे भी सेब सेब के बाग थे, हमारी भी खेती बाड़ी थी, हमारी मतलब सब कुछ था। हमारा इतना लॉस हो गया इतने सालों से, हमारी ज़मीन का पता नहीं, हमारे कुछ नहीं पता है। नाम ही हमारे मतलब जो हमारी जैसे एक फ़र्द होती है, फ़र्द में होते हैं दो कॉलम मतलब एक यहाँ भी वही है, नाम मालिक, नाम मालिक और मतलब काश्तकार, मतलब काश्तकार।
जी। काश्तकार होता है, एक मालिक होता है, काश्तकार होता है। हम्म
हमारा नाम जो खुद का जिसको बोलते थे, आज वहाँ पर और ही कोई नाम है।
हम्म।
हम वहाँ पर कभी कभी काश्तकार बन गए या तो हमारा नाम ही डिलीट हो गया।
Tikku ਜੀ, ਚਰਚਾ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਚਰਚਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ Kashmiri ਪੰਡਤਾਂ ਬਾਰੇ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸਾਡੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਜੰਮੂ Kashmir ਤੋਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਈ।